गाइस, मैं Harshita और आप देख रहे हैं Twins my world. आज की टॉपिक थोड़ी सी डिफरेंट होने वाली है। आज मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि जिस तरह से गर्ल्स के अंदर mood swings होते हैं, हार्मोनल इम्बैलेंसेस होते हैं, मे बी वो पीरियड की वजह से हो, प्रेगनेंसी की वजह से हो, या फिर एनी हार्ट ब्रेक और जो भी कुछ हो, बट स्टिल आज जो मैं टॉक करने वाली हूँ वो गर्ल्स टॉक नहीं बल्कि boys talk है। तो क्या आपने सोचा है कि जिस तरह की फीलिंग्स होती हैं, हाँ ये बात अलग है कि गर्ल्स को ज़्यादा फीलिंग्स होती हैं, वो ज़्यादा किसी चीज़ को महसूस करती हैं या फिर वो ज़्यादा ओवर रिएक्ट भी करेंगी मे बी समटाइम्स, या फिर ओवर एक्सपेक्टेशन करेंगी, या फिर समथिंग कुछ भी उनके पे ज़्यादा असर होता है। बट स्टिल बॉयज़ के साथ भी सेम चीज़ें होती हैं। और बहुत सारे रिसर्चेज में ये भी पता चला है कि जैसे अगर ब्रेकअप होता है तो उसका बहुत ज़्यादा असर बॉयज़ के ऊपर ज़्यादा होता है रैदर गर्ल्स। ऐसी बात नहीं है कि गर्ल्स को नहीं होता है, बट हाँ बॉयज़ के होता है। तो आज का जो टॉपिक है वो है थोड़ा सा जिस तरह से लेडीज़ जो होती हैं वो अपने दर्द को, दुख को व्यक्त कर देती हैं रो के या फिर एनी फ्रस्ट्रेशन, उसी तरह से आज मैं बॉयज़ के लिए भी कुछ वीडियोस बना रही हूँ, कुछ टिप्स बताना चाह रही हूँ जो कि बॉयज़ को बहुत हेल्प करेगी। मे बी वो कोई भी हो, कोई भी मेल पर्सन अगर जो मेरा वीडियो देख रहा होगा उनके लिए वीडियो काफ़ी काम की हो सकती है। अगर कोई फीमेल ये वीडियो देख रही है, मे बी आप किसी की पत्नी हो, बहन हो, जो मेल आपके जो घर के हैं उनके भी फीलिंग्स को आप समझने की कोशिश करिएगा। देखिए होता क्या है कि हार्मोनल इम्बैलेंसेस होते हैं ड्यू टू पीरियड्स, प्रेगनेंसी, क्योंकि बहुत सारे जो हमारे अंदर जो भी एक्शंस होते हैं, जो भी सब कुछ, वो सब कुछ हार्मोन्स सब कुछ उसको रन करता है। लेकिन जितना ज़्यादा सहने की जो ताकत होती है वो एक मेल में बहुत ज़्यादा होती है, फीमेल में होती है। हम लोग सभी जानते हैं कि एवरी फीमेल को कहीं ना कहीं किसी भी तरह का ह्यूमिलेशन हो, फैमिली हो, अदर देन फैमिली हो, बहुत सारा कुछ सहना पड़ता है rather than boys, but still boys भी सफ़र करते हैं। अभी जैसे अगर आप अपने हस्बैंड की फीलिंग्स को नहीं समझिएगा, अगर आप उन पे झलाइएगा, बहुत सारे जोक्स बन गए हैं, बहुत सारे आपने सोशल प्लेटफॉर्म पे भी इतना कॉमेडी चल रहा है, अभी जो lockdown का पीरियड चल रहा है तो आप देख रहे होंगे कि सब कुछ बहुत हंसी मजाक में लिया जाता है, लेकिन इसके पीछे की क्या सच्चाई है, कभी उस दर्द को उस पति के मन से आप मुख से कभी नहीं सुनोगे। वो सब कुछ हंसते हंसते सब कुछ सहता है, लेकिन स्टिल अपने मन में बहुत ज़्यादा दर्द को छुपा के रखता है। तो अभी फ़र्ज़ हमारा बनता है, जो लेडीज़ हैं, जो पत्नियां हैं, बहनें हैं, उनका फ़र्ज़ बनता है कि पति को, भाइयों को, पिता को इतना कंफर्टेबल फील कराइए जिससे कि वो भी हंसी खुशी रहे। देखिए अभी जैसे बात क्या हो कि अभी lockdown का पीरियड बहुत लंबा चल रहा है। फर्स्ट जो lockdown था वो ऑलरेडी बहुत लंबा था, उसके बाद से सेकंड lockdown भी हुआ। हाँ ये सही कॉज के लिए हो रहा है। जो मेल की जो टेंडेंसी रहती है वो लोग थोड़े वर्कोहलिक ज़्यादा होते हैं और उनकी टेंडेंसी घर बैठने की नहीं होती है, तो उससे इनको तकलीफ़ ज़्यादा हो रही है।
तो इसलिए उनकी भावनाओं को भी समझिए, उनकी भावनाओं को भी तवज्जो दीजिए। जब कभी भी आपकी तबीयत खराब होती है, जब भी आप लो फील करते हो, आपको कौन ज़्यादा सपोर्ट करता है? आपके पिता, आपके पति, आपका भाई, यही लोग आपको ज़्यादा सपोर्ट करता है। तो क्यों ना इस वक्त जब वो काफ़ी अकेला फील कर रहे हैं तो उस वक्त आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप अपने पति को, अपने भाई को कंफर्टेबल फील कराइए। अभी ये आज का टॉपिक मैंने इसलिए इसको ऐसे चुना क्योंकि मैं आज एग्जाम्पल देना चाहती हूँ अपने हस्बैंड की। मेरे हस्बैंड बहुत अच्छे हैं बाय नेचर और उनके लिए कर्म ही पूजा है। जो कहा जाता है ना, वो एक इस तरह के पर्सन हैं जिनके लिए कर्म ही पूजा है। किसी पर्सन को अगर आप दूसरे शहर में, भले वो शहर उनका खुद का ही क्यों ना हो, बचपन पूरा बिताया है, बट स्टिल जो वर्किंग इंसान है, जो डेली ऑफिस जाता है, ऑफिस से उनका कनेक्शन इतना ज़्यादा अच्छा है, इतने मतलब एवरी पर्सन, जो भी पर्सन इनसे मिलता है, ऑफिस हो ऑफिस के बाहर हो, सब बहुत ज़्यादा इम्प्रेस रहते हैं। और ऑफिस जो है इनका बहुत बड़ा बेस है, बहुत लो फील कर रहे हैं, ये सही बात है। और मुझे पता है, मुझे पक्का विश्वास है कि जो ऑफिस में भी जो भी लोग हैं वो भी कहीं ना कहीं इन्हें बहुत मिस करते हैं। इनकी अच्छी, जितनी अच्छी इनकी अंडरस्टैंडिंग है लोगों के प्रति, तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो वो कभी ना कभी लो फील कर रहे हैं। और इसीलिए मुझे लगा कि नहीं, मेल के साथ भी mood swings होते हैं। तो now it's time कि आप अपने हस्बैंड को, आप अपने भाई को, पिता को किस तरह से कंफर्टेबल करा सकते हैं। एक औरत की लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, बट फिर भी उन्हें कंफर्टेबल कराइए। देखिए, आप कंफर्टेबल कराने के लिए क्या कर सकती हैं, या फिर जो मेल मेरी ये वीडियो देख रहे हैं वो क्या कर सकते हैं। जैसे अभी मान लीजिए कि lockdown का पीरियड चल रहा है, आप कुछ नहीं कर सकते हैं, आप घर से बाहर नहीं जा सकते हैं, चाहे आप कितने भी ज़्यादा काम को तवज्जो देते हो, बट स्टिल आपको घर में ही रहना है। तो आप क्या कर सकते हैं? सबसे पहली चीज़, जो भी अपने लाइफ में है, जो भी हमें मिला है, उसमें आप खुश रहिए, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो। अब गॉड की क्या प्लानिंग है कि उसने ये lockdown, उसने ये सारा कुछ किया, ये कुछ ह्यूमन क्रिएटेड नहीं हुआ है, ये सब गॉड क्रिएटेड है। और जब भी गॉड का कुछ प्लानिंग रहता है वो कुछ ना कुछ उसमें अच्छा ही करता है। तो आप इस पॉजिटिविटी को लेके इस lockdown को बहुत अच्छे से एंजॉय करिए। आप एंजॉय कैसे कर सकते हैं? मान लीजिए कि आप एक बहुत ही सिंपल से पर्सन हैं, लेकिन हाँ आपको सीखना चाहते हैं, तो आप अपनी वाइफ की मदद कर सकते हैं। मे बी अगर आप कुछ डिशेस बनाओ, मे बी आप बच्चों को थोड़ा सा पैम्पर कर दीजिए, तो इससे आपका भी वक्त बीत जाएगा और आपकी वाइफ भी खुश हो जाएगी कि चलो हस्बैंड मुझे इतना केयर कर रहे हैं, इतना सपोर्ट कर रहे हैं, बच्चों को भी प्यार कर रहे हैं, बच्चों के साथ इंडोर गेम्स खेलिए।
इंडोर गेम्स खेलने से एक्चुअली जब भी आप किसी छोटे बच्चे के साथ इन्वॉल्व होते हैं तो उस समय होता क्या है कि आपका खुद का बचपन ही सामने निखर के आता है। तो जो कुछ आपने अपने चाइल्डहुड में नहीं किया है वो आप अपने बच्चे के साथ कर सकते हैं और प्ले कर सकते हैं। तो बच्चे भी काफ़ी एंजॉय करते हैं, क्योंकि हमेशा तो वो माँ के साथ ही चिपके रहते हैं कि मम्मी मुझे ये खिलाएगी, मम्मी मुझे ये करेगी। But now it's time to show your love towards your kids. अभी जो टाइम है बच्चे भी समझेंगे कि आप उनको अच्छा सा क्वालिटी टाइम दे रहे हैं, तो ये बच्चे के लिए और आपका रिलेशन है काफ़ी स्ट्रांग होगा। ये तो रही पहली टिप जो कि मैं मेल पर्सन के लिए दे रही हूँ। दूसरी टिप, अगर जैसे कि आपको किसी भी चीज़ में क्रिएटिविटी है, मान लीजिए कि आप पोएम लिखते हैं, जैसे एज my husband बहुत अच्छे राइटर हैं, ऐसे बहुत सारे लोग के अंदर बहुत सारी क्वालिटीज़ होंगी, ड्राइंग आती है, पेंटिंग आती है, एनीथिंग, कुछ भी आप कर रहा, कुछ भी जो आपका शौक था जो कहीं ना कहीं काम की वजह से आपकी दब गई है, वो इच्छा कहीं बाहर ही नहीं निकली, आपने उसके ऊपर कुछ नहीं किया, तो now it's time to do your hobbies. अपने लिए वो सारा कुछ इकट्ठा करिए, अपने फीलिंग्स को अपने पेपर पे उतारिए, चाहे वो राइटिंग हो, ड्राइंग हो, एनीथिंग हो, वो आप कर सकते हैं। तीसरी चीज़, अगर आप फैट है लाइक मी, तो आप बॉडी को फिट करने के लिए भी बहुत सारे एक्सरसाइज कर सकते हैं, योगाज कर सकते हैं, अपनी वाइफ को भी इन्वॉल्व करिए, बच्चों को भी इन्वॉल्व करिए और माहौल भी अच्छा हो जाएगा, जिससे आपका आपकी पत्नी के साथ या फिर बच्चों के साथ काफ़ी अच्छा रिलेशंस भी बनेगा। अच्छे रिलेशंस। और देखिए क्या होता है कि क्वालिटी टाइम्स यही होता है, हमें फाइंड आउट करना है कि हम इस वक्त क्या कर सकते हैं। तो आप बहुत अच्छे से योगा करते हुए उनके साथ कुछ हंसी मजाक करिए, कुछ छेड़खानी करिए, जिससे आपका रिलेशंस भी स्ट्रांग होगा और आप फैट टू फिट भी हो जाइएगा। चौथी चीज़, आप ये सारी चीज़ें कर सकते हो। आप छोटे मोटे इंडोर गेम्स खेलिए, जैसे कि लूडो हुआ, कैरम हुआ, जिससे कि आपको एक्साइटमेंट रहे। हाँ, ये बात है कि दिन भर कोई नहीं खेल सकता, बट स्टिल अपने आप को किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व करने की कोशिश करिए। रही बात ऑफिस में याद आने की, तो ऑफिस के कलीग्स को, बॉसेस को कभी ना कभी आप फ़ोन करिए, बातें करिए। अगर वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, लगातार उनसे कांटेक्ट हो रही है, लेकिन कुछ भी आप नॉर्मली भी उनको एज अ फॉर्मेलिटी भी आप उन्हें कॉल कर सकते हैं। इससे आपको ऐसा उनको बॉस को भी लगेगा कि देखो मेरे एम्प्लॉय को मेरी चिंता है, तो वो भी थोड़ा सा खुश हो जाएंगे। आपके रिलेशंस भी ऑफिस के प्रति काफ़ी स्ट्रांग होंगे, क्योंकि जितने भी कलीग्स हैं बहुत सारे लोगों के साथ अलग अलग रिलेशंस रहते हैं, लेकिन स्टिल अगर आप उन्हें फ़ोन करते हैं या फिर व्हाट्सएप करते हैं तो उनका नज़रिया या फिर उनकी जो थिंकिंग है आपकी तरफ बदलने लगेंगी। तो ये सारे जो मेरे विचार जो कि मेरे मन में आए वो सब मैंने आपके साथ शेयर किए।
अब मैं बात करती हूँ कि पत्नियों को क्या करना चाहिए या फिर बहनों को, बेटियों को क्या करना चाहिए। तो वो है कि आप पैम्पर करिए आपके हस्बैंड को, जो भी पसंद हो आप थोड़ा उनके हिसाब से भी चलिए। देखिए फेमिनिज्म होना बहुत ज़रूरी है, मैं खुद फेमिनिज्म को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती हूँ, लेकिन स्टिल कभी किसी के लिए झुक जाना, किसी से पहले प्यार का इजहार करना, इसमें कोई भी गलत नहीं है। अगर आप पहले कुछ करते हैं तो इसमें कुछ भी गलत नहीं है। तो प्लीज़ आप इस तरह की चीज़ें करिए, आपको डेफिनेटली बहुत अच्छा लगेगा। उनके मनपसंद की चीज़ें करिए। अगर वो आपको कुछ गुस्से में बोल भी देते हैं तो थोड़ा इग्नोर करना सीखिए, क्योंकि आपको पता है कि उनका mood swings हो रहा है, तो इस वक्त आपको काउंटर करने की मतलब एंटी जवाब देने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि वो दिल से नहीं बोल रहे हैं। तो इन सारी चीज़ों को इग्नोर करिए और अपने लाइफ को बहुत ही खुशनुमा बनाइए। और एक छोटी सी और बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि कोई भी चीज़ हमारे लाइफ में होती है वो बहुत ही अच्छी होती है। एक बार महात्मा बुद्ध को एक पर्सन ने पूछा कि मुझे खुशी कब मिलने वाली है, मैं खुश कब होऊंगा। तो उन्होंने एक एग्जाम्पल दिया था कि जाओ एक गार्डन में जाओ और जो सबसे ज़्यादा सुंदर सा फूल होगा गुलाब का, उसको उठा के लाना। तो पूरी एक क्यारी बनी हुई थी, पूरी गुलाब के फूल थे। वो स्टार्टिंग से वो पूरा देखा, बोला बहुत सारे सुंदर फूल हैं, लेकिन क्या पता आगे और भी ज़्यादा अच्छा हो, क्योंकि उन्होंने तो बेस्ट मुझसे चूज़ करने के लिए कहा था, मैं बेस्ट फूल लेके आऊँगा। लेकिन उनकी शर्त ये थी कि आपको आगे जाना है, बैक नहीं आप आ सकते हैं। वो पर्सन पूरे सारे फूलों को देखा, अच्छे से देखता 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 जा रहा था, तो बहुत अच्छे अच्छे फूल थे, लेकिन उसे उम्मीद थी कि मे बी बाद में और अच्छा फूल आएगा। तो वो आगे बढ़ता गया तो देखा कि धीरे धीरे क्यारियां सूखी हुई थी और उतने अच्छे फूल नहीं थे, बट शर्त ये थी कि आपको पीछे नहीं जाना है। तो उसके हाथ में जो भी सूखा जैसा भी फूल पड़ा वो लेके आ गया। तो इससे ही आपको शिक्षा ये मिलती है कि जो आपके साथ अभी बीत रहा है वही बहुत बेस्ट और बहुत अच्छा टाइम है। इनमें से कुछ वो सुंदर फूल को और कुछ अच्छे मोमेंट्स को चुनने की कोशिश करिए, बाद का मत सोचिए, मे बी कल होना हो, इसलिए आप लोग इतना दूर तक मत सोचिए। जो आज है, जो अभी है, उसको खुल के जिए, चाहे आप वो पत्नी हो, बच्चे हो, पति हो, कोई भी हो। ये जो चीज़ है, ये जो इमोशंस है, जो हमें मिलता है वो सबसे बेस्ट होता है। अगर आप ये चीज़ सोच लीजिएगा तो आपके दिल में, आपके जीवन में कोई भी तरह का कभी भी किसी गम की कोई ज़रूरत नहीं होगी। तो होप आपको मेरा ये वीडियो काफ़ी मोटिवेटिंग लगा होगा, काफ़ी एनर्जेटिक लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो मेरे चैनल के साथ जुड़ जाइए। और हाँ, मैं अभी कुछ और भी आपको लगेगा कि कुछ और टॉपिक्स के भी ऊपर बात करनी है तो प्लीज़ डेफिनेटली मुझे एक बार आप कमेंट ज़रूर करिए। अगर अच्छा लगा है ये तो इसके ऊपर भी ज़रूर कमेंट करिएगा। Thank you so much for watching Twins my world.